तो गाइस, जैसा आप लोग को पता है कि kaun banega mbbs series हम लोग देख रहे थे, जिसके अंदर बायोमॉलिक्यूल्स को हम लोग पढ़ रहे थे और बायोमॉलिक्यूल्स के कॉन्सेप्ट्स हम लोग बहुत डीपली पढ़ रहे हैं, एक एक लाइन एनसीईआरटी का डिस्कशन कर रहे हैं। क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि अगर आप neet exam लिखने जा रहे हो, अगर आप बोर्ड एग्जाम लिखने जा रहे हो, जेईई मेंस लिखने जा रहे हो, तो बहुत ज़रूरी होता है कि आप एनसीईआरटी के लाइन बाय लाइन को रीड करो। और अगर आपके पास वक्त नहीं है तो फिर आपके साथ हैं chandrahas sir, जो एनसीईआरटी के लाइन बाय लाइन आपके साथ लेके आए हैं। आप मेरे वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक देखिए और वीडियो को देखने के बाद फुल एंजॉय कीजिए। तो डियर फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा कि जैसा लास्ट क्लास के अंदर हमारा डिस्कशन हुआ था कि कैसे अपन साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज बनाएंगे, इस पे चर्चा चल रही थी। अब अपन लेके आ रहे हैं साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रुक्टोज की तरफ लेके चल रहे हैं कि साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रुक्टोज क्या होगा। लेकिन अगर आपको प्रीवियस क्लास पता हो तो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि एग्जैक्टली ग्लूकोज पे कार्बन नंबर थर्ड पे OH group left hand side क्यों लिखते हैं। तो उसके पीछे रीजन जो है, जब अपन इसकी स्टीरियो chemistry की स्टडी करते हैं हायर क्लास में, तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। ये एक इनेंशियोमेरिक पेयर बनाते हैं अगर आप देखोगे तो, और वहाँ पे आपको पता चलेगा आर और एस कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू कि बेसिकली अगर हम दोनों को एक साइड ही रखते थर्ड और सेकेंड नंबर को, तो कॉन्फ़िगरेशन सेम होता, इनेंशियोमेरिक पेयर नहीं बनता, ऑप्टिकल रोटेशन उसका पॉसिबल नहीं हो पाता। और यही कारण है कि हम लोग OH को लेफ्ट हैंड साइड रखते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप नीट को चाहते हो सिर्फ और सिर्फ 3 महीने में क्रैक करना, तब भी आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मैं लेके आया हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस टाइम आपके पास इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी पे स्टार्ट होने जा रहा है अब पहल बैच, जो कि आपके पास 28 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, आज ही से। तो आप चाहें तो आज ही रजिस्टर्ड कराएं और अपना एडमिशन जो है वो वहाँ पे कंफर्म करें। लेकिन आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना है, आपको जो है वो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। उसके बाद आप मेरा कोड यूज करना चंद्रहास, CHANDRAHAS, इससे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा और 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। मतलब अपने पैसे को आप सेव कर सकते हो सिर्फ मेरा कोड डाल के। लेकिन ध्यान रहे, बहुत सारे लोग जो है वो अगर आज कहीं बिजी हैं और आज मिस कर जाते हैं, तब भी आपको नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके पास सुपर रैंकर बैच जो है वो 31 दिसंबर से स्टार्ट होने जा रहा है। तो आप चाहें तो उसके लिए भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस सेम होगा, आपको ऐप डाउनलोड करना है, वहाँ पर जो है वो आपको मेरा कोड मांगेगा। जैसे आप मेरा कोड यूज करेंगे चंद्रहास, वैसे आपको 10% का फीस में डिस्काउंट मिल जाएगा। और तो और आपको बता दें कि अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं आप, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक कीजिए, वहाँ मेरा कोड यूज कीजिए और वहाँ से भी आप 10% का फ़ायदा पा लो। अब मैं आपको बता दूं एक चीज़ और, कभी कभी बहुत सारे लोग मानते हैं कि यार 2020 हमारे लिए लकी नहीं रहा है, मैं 2021 में कुछ करना चाहता हूं, तो आपके पास फिर भी आपके पास ऑप्शन है 2021 के स्टार्टिंग में, ताकि आपका लकी ईयर हो तो लकी डे से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं अपना। और 2021 के स्टार्टिंग में 3 जनवरी से एक और बैच अनअकैडमी पे आ रहा है, उम्मीद बैच।
बैच ध्यान रखिएगा, आप चाहें तो इस बैच के लिए भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बिल्कुल सिमिलर प्रोसेस होगा रजिस्ट्रेशन का जैसे मैंने आपको अभी ऊपर बताया है। अब आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रक्टोज। लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूं कि अब आप लोग बिल्कुल तैयार हो गए होंगे अपने नेक्स्ट लेवल के प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए। तो देखिएगा ध्यान से, बायोमोलिक्यूल्स के अंदर साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रक्टोज लिखने जा रहा हूं। ये लिख रहा हूं साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ फ्रक्टोज। तो सबसे पहले आपको पता होगा कि फ्रक्टोज का फॉर्मूला लिखते हैं C6H12O6 लिखते हो, इसे आप बोलते हो फ्रक्टोज। अगर आप फ्रक्टोज का फॉर्मूला ये लिखते हो तो सबसे पहला इसका स्केलेटन तैयार करो। बिल्कुल सिमिलर स्केलेटन होगा जैसा आप ग्लूकोज का स्केलेटन देख रहे थे। ये सबसे पहले हमने 6 कार्बन का एक स्केलेटन तैयार कर दिया। ध्यान रहे कि फ्रक्टोज जो है कीटो शुगर है, और अगर कीटो शुगर होगा तो इसमें फंक्शनल ग्रुप के रूप में एल्डिहाइड ना होके कीटोन प्रेजेंट होगा, और कीटोन कार्बन नंबर 2 पे प्रेजेंट होगा। एक बार neet के एक एग्जाम में, एक बार मेडिकल के एग्जाम में ये क्वेश्चंस भी आ रखा है कि एग्जैक्टली फ्रक्टोज में कार्बन कितने नंबर कार्बन पे जो है वो कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है। तो ketonic group present at carbon number 2, क्योंकि आप नंबरिंग वहां से करेंगे जहां से फंक्शनल ग्रुप आपको नज़दीक दिखाई देगा। ये आपका नंबरिंग सिस्टम होगा, इस तरह से आपका नंबर चलेगा। अब अगर बेसिकली आप यहां देखते हो तो आपको क्या करना है, OH और H लगाना है। ये OH और H लगा देना है। थर्ड नंबर पे OH को बता रखा हूं कहाँ रखना है, लेफ्ट हैंड साइड, और रिमेनिंग सब पे आपको राइट हैंड साइड रख देना है। बस इतनी सी बात तो आपको ध्यान रखना है। ये आपके पास थर्ड नंबर पे लेफ्ट हैंड साइड और रिमेनिंग सब पे क्या होगा, राइट हैंड साइड होगा। बस इतनी सारी कहानी हमारे पास निकल के आएगी। अब ये तो स्ट्रक्चर बनाना ओपन चेन। अब है कि सर इसका साइक्लिक स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे, बहुत सिंपल आपको एक बात समझा रहा हूं। एग्जैक्टली इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, एल्डिहाइड या कीटोन ग्रुप। और कार्बोनिल कंपाउंड का जो मेन रिएक्शन है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स रिएक्शन है कार्बोनिक कंपाउंड का, वो है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। मतलब न्यूक्लियोफाइल ऐड करेगा, और न्यूक्लियोफाइल नेगेटिवली कहाँ ऐड करेगा, जहां पे पॉजिटिवली चार्ज मिलेगा। तो कार्बन ऑक्सीजन में ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो पाई बॉन्ड शिफ्ट करेगा लेस टू मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो इस पे चार्ज नेगेटिव आएगा और इस पे चार्ज पॉजिटिव आएगा। अब यहाँ पे आपके पास ये लास्ट कायरल कार्बन दिख रहा है, ये आपके पास लास्ट कायरल कार्बन है। मैंने आपको बताया था, अगर याद होगा, कि जब आप फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर बनाओ, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बनाओ, जिसमें more than one hydroxyl group present होगा, तो आपको डी और L form is decided by last chiral carbon. तो ये लास्ट कायरल कार्बन है, लास्ट कायरल कार्बन पे OH ग्रुप राइट हैंड साइड दिख रहा है, तो ये फ्रक्टोज जो है वो कहलाएगा डी फ्रक्टोज। क्या कहलाएगा ये, डी फ्रक्टोज कहलाएगा। सबसे पहला आपके माइंड सेटअप में ये बात बैठनी चाहिए। अब अगर आपको पता चल गया कि सर ये डी फ्रक्टोज है, तो मेरे भाई एक बात बताओ, अब यहां पे देखो मेन रिएक्शन इसका क्या है, nucleophilic addition reaction. Nucleophile add करेगा जाके, कहां ऐड करेगा जाके, जहां पे इसको पॉजिटिव मिलेगा, क्योंकि nucleophile lone pair containing group होते हैं या negatively charge containing group होते हैं, नेगेटिवली चार्ज ग्रुप होते हैं। तो यहां पे basically lone pair containing group जो है वो अटैक करेगा यहाँ पे और इसका हाइड्रोजन जाएगा इसके पास, तो ये ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा। ये CH2OH है, ये आपके पास इस तरह से HOH बनेगा और इधर आपका 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 और ये 6 नंबर बनेगा। अब कार्बन नंबर 2 और कार्बन नंबर 5 के बीच में किसका ब्रिज आ रहा है दोस्त, ऑक्सीजन का आ रहा है यार। तो कार्बन नंबर 2 और कार्बन नंबर 5 के बीच में ऑक्सीजन का ब्रिज आ रहा है, ये आपके पास ऑक्सीजन का ब्रिज होगा। अब 2 नंबर कार्बन पे O के साथ क्या जुड़ रहा है, H जुड़ रहा है, तो 2 नंबर कार्बन पे O के साथ H जुड़ गया आपका। 3 नंबर कार्बन पे आपके पास HOH है, HOH लगा दिया, ये OH H लगा दिया, यहाँ पे H लगा दिया। अब यहाँ देखो बेटा CH2OH है, ये आपके पास CH2OH दिख रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे रिंग स्ट्रक्चर जब अपन देखेंगे तो थोड़ी सी कहानी आपको अलग मिलेगी। कैसे अलग मिलेगा ये समझो आप ध्यान से। यहाँ पे 1 2 3 4 और 1 5, मतलब हेट्रोसाइक्लिक रिंग बनेगा जिसमें 4 कार्बन होंगे और एक ऑक्सीजन होगा। तो 5 मेंबर रिंग हेट्रोसाइक्लिक रिंग का फॉर्मेशन यहाँ पे होगा जिसमें 4 कार्बन है और बोल रहा हूं एक ऑक्सीजन है। तो अगर एक्चुअल में इसका रिंग स्ट्रक्चर आप देखने की कोशिश करोगे तो रिंग स्ट्रक्चर ऐसा बनेगा, एक ऑक्सीजन है और 1 2 3 4, ये 4 कार्बन आपके पास इस तरह से बनेंगे। अब जरा देखो, ये मान लो कार्बन नंबर 2 है तो ये भाई 3 होगा, ये 4 होगा और ये आपका 5 होगा। और 2 नंबर कार्बन पे इधर आप देखो, 2 नंबर कार्बन पे एक तो जुड़ा हुआ है CH2OH और एक जुड़ा हुआ है OH, तो 2 नंबर कार्बन पे एक तो CH2OH जुड़ा हुआ है और ये जुड़ा हुआ है OH जुड़ा हुआ है। समझना ध्यान से। अब आते हैं कार्बन नंबर 3 पे आते हैं। अगर 3 नंबर कार्बन पे आप आओगे तो 3 नंबर कार्बन पे OH और H है। OH लेफ्ट वाला है तो लेफ्ट वाला बोला था रिंग के अंदर ले जाओ, लेफ्ट वाले को रिंग के अंदर ले जाओ, ये अंदर ले गया। इसके बाद आता है HOH, इसके बाद आपके पास आता है HOH। अब फिफ्थ नंबर पे देखो, फिफ्थ नंबर पे एक ग्रुप H है और दूसरा ग्रुप CH2OH है, एक ग्रुप H है और दूसरा ग्रुप CH2OH है। तो इस तरह से आपके पास साइक्लिक स्ट्रक्चर फ्रक्टोज का बनके होता है तैयार। तो बेटे एक बात बताओ यार, एक बात बताओ, बड़े सिंपल तरीके से आप लोग इसको समझ पा रहे होगे, बहुत सिंपल तरीके से। अब प्रॉब्लम क्या है कि सर जैसे वहां पे याद होगा ग्लूकोज वाला केस, ग्लूकोज वाले केस में बोलते थे कि यार ग्लूकोज का दो फॉर्म एग्जिस्ट करता है, एक अल्फा डी एक बीटा डी ग्लूकोज। क्या सर इसका भी दो फॉर्म एग्जिस्ट करेगा? बिल्कुल करेगा। यहां भी दो फॉर्म एग्जिस्ट करेगा, एक करेगा अल्फा डी फ्रक्टोज और एक करेगा बीटा डी फ्रक्टोज। तो मैं आपको अगला स्ट्रक्चर यही समझा रहा हूं कि कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे कि सर ये अल्फा डी है, कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे कि सर ये बीटा डी है। जरा ध्यान देना, मेरी बात को सुनना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको समझा रहा हूं। यहां 2 नंबर पे OH देखो, जहां ब्रिज बन रहा है उस कार्बन को देखो, यहां 2 नंबर पे OH कहां दिख रहा है? नीचे दिख रहा है। अगर OH बॉटम में दिखेगा तो ये जो फ्रक्टोज बना वो कहलाएगा अल्फा डी फ्रक्टोज। क्या कहलाएगा? Alpha D fructose. अगर इसका बीटा बनाना है तो जहां 2 नंबर पे ब्रिज बनाना उसी पे OH को कर दो ऊपर। तो आप इसको लिखोगे, पहले स्केलेटन तैयार कर दो, 5 का 4 कार्बन है और एक ऑक्सीजन का हमने स्केलेटन इस तरह से तैयार कर दिया। अब यहाँ पे क्या आएगा बन के, यहाँ पे ये OH ऊपर चला जाएगा और ये CH2OH नीचे आ जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये H ऊपर जाएगा और ये OH नीचे चला जाएगा। यहाँ पे देखोगे ये OH ऊपर जाएगा और H नीचे चला जाएगा। यहाँ देखोगे तो H ऊपर जाएगा और ये नीचे आएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। केवल और केवल जहां ब्रिजिंग कार्बन बना था, ये कार्बन नंबर 2 जिस पे अटैक हुआ था, जो कार्बोनिल कार्बन था, फंक्शनल ग्रुप का जो कार्बन था, वहीं पे OH ग्रुप के अरेंजमेंट में चेंज आएगा। तो यहाँ पे OH नीचे है तो कहलाया अल्फा, यहाँ पे OH ऊपर तो बीटा। बाकी आपको छेड़छाड़ नहीं करना है, वैसे ही लिखना है जैसा दिया हुआ है ऊपर भी। तो ये आपका एक्चुअल स्ट्रक्चर होगा। अब मैं उम्मीद कर रहा हूं शायद आप गलती नहीं करेंगे, समझ रहे हैं मेरी बात? तो बहुत सिंपल बात है बेटा, ये अल्फा डी ग्लूकोज हो गया, ये फ्रक्टोज हो गया और ये बना बीटा डी फ्रक्टोज, ये आपके पास बन गया beta D fructose. So alpha D fructose और बीटा डी फ्रक्टोज जो है, ये जो दोनों स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं वो इन दोनों के मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। केवल स्ट्रक्चर जो डिफर कर रहा है वो उस फंक्शनल ग्रुप कार्बन पे कर रहा है जहां पे ब्रिजिंग बना है। फंक्शनल ग्रुप कहां था? 2 नंबर पे, तो 2 नंबर पे डिफर कर रहा है। वहां पे देखो ग्लूकोज में फंक्शनल ग्रुप कहां था? 1 नंबर पे एल्डिहाइड था, तो 1 नंबर पे OH ग्रुप टॉप पे और बॉटम पे था, तो अल्फा और बीटा डिसाइड करते थे। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप 2 नंबर पे है, तो फंक्शनल ग्रुप पे अगर जहां पे फंक्शनल ग्रुप कार्बन है उस कार्बन पे अगर OH क्या हुआ बॉटम में हुआ तो ये कहलाएगा अल्फा, और अगर इस पे OH टॉप पे हुआ तो ये कहलाएगा बीटा। अब आप सुनना ध्यान से, इतना बात बताने के बाद जो मैं आपको समझा रहा हूं इसको समझो ध्यान से, बिल्कुल ट्रिकी तरीके से समझना, स्ट्रक्चर रटने की रिक्वायरमेंट नहीं है आपको। अब सुनो ध्यान से, same molecular formula, But they are differ in their configuration at only and only at functional group carbon, मतलब कार्बोनिल कार्बन, अगर कार्बोनिल कार्बन पे फंक्शनल कार्बोनिल कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन अगर डिफर करता है तो ऐसे कंपाउंड्स एक दूसरे के एनोमर्स कहलाएंगे। तो ध्यान रखिएगा कि अल्फा, ये जो आपके पास जो डी फ्रक्टोज दिख रहे थे, इस डी फ्रक्टोज के भी दो एनोमर एग्जिस्ट करेंगे, एक अल्फा डी फ्रक्टोज और सेकेंड बीटा डी फ्रक्टोज। तो ये बहुत सिंपल आंसर आपको निकल के आया होगा बेटा, ऐसा मैं समझ पा रहा हूं। क्लियर बात? बिल्कुल क्लियर यार। अरे यार बोलना यार जल्दी फटाफट, अगर क्लियर हो गया तो हाँ या ना, हाँ या ना, क्लियर बात। अपने मन में बोल ले यार, बोल ले, फीलिंग आनी चाहिए, वो क्लास वाली फीलिंग आनी चाहिए। क्लास में बैठे हैं, chandrahas sir क्लास ले रहे हैं, दनादन दनादन। हाँ, ये एक्टिवनेस जो क्लास में आप रखते हो, जो फिजिकल, ऐसा मानो कि जैसे फिजिकल अपीयरेंस चल रहा है। अगर आप इमोशन के साथ पढ़ोगे ना, 100% आपका डिवोशन बढ़ेगा, 100%। अगर आपको लगता है कि भाई बिना chandrahas sir के मुझे ये टॉपिक नहीं समझ में आएगा, अगर आप इमोशनली मेरे साथ अटैच हो गए हो ना, तो आपका डिवोशन मेरे पढ़ाने के प्रति बहुत ज़्यादा होगा और आपके समझने का जो तरीका होगा ना वो अद्भुत हो जाएगा यार, अद्भुत। आपको अपने टीचर पे, मेंटर्स पे फेथ रखना बहुत प्राइमरी फैक्टर है आपके सक्सेस का। क्लियर बात? मैंने आपको बोला कि जो मैं पढ़ाऊंगा वो आपको यूट्यूब के हर एक लेक्चर से डिफरेंट मिलेगा, हर एक लेक्चर से डिफरेंट मिलेगा। हाँ, बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर हैं यूट्यूब पे, पर एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन किसी ने नहीं एक्सप्लेन किया। मैंने इस चीज़ को स्टार्ट किया है क्योंकि हमें पता है अगर neet जैसे एग्जाम को क्रैक करना है तो आपको एनसीईआरटी को घोर के पी जाना पड़ेगा। पी जाओ, बिल्कुल मजा आ जाएगा। अब देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, क्या हुआ, हुआ क्या, हुआ क्या, हुआ क्या। ये दोनों एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? एनोमर्स कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? एनोमर्स। इतना पता चल गया। मतलब डी फ्रक्टोज भी आपके पास दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता हुआ दिख रहा है, अल्फा डी फ्रक्टोज और बीटा डी फ्रक्टोज, राइट। तो ये ओवरऑल कहानी जो थी बेटा वो किसकी थी? ये ओवरऑल कहानी हमारे पास जो थी वो थी मोनोसैकेराइड्स की। अब अपन जो पढ़ेंगे वो डाइसैकेराइड्स की तरफ चलेंगे, मतलब ओलिगोसैकेराइड्स। और आपको बताया था कि ओलिगोसैकेराइड्स में हमें जो पढ़ना है सिलेबस में वो डाइसैकेराइड्स की चर्चा करनी है, क्योंकि मोस्ट एबंडेंट ओलिगोसैकेराइड्स जो है वो डाइसैकेराइड्स हैं, राइट। सिंपल एक बात समझना है, सिंपल एकदम। ये अल्फा डी फ्रक्टोज है और ये बीटा डी फ्रक्टोज है, ठीक है ना। करना क्या है देखो, ये खोपड़िया तैयार हो गया भाई, लगा दे लगा दे, क्या लगाना है सर? OH को नीचे लगा दो सर यहां, और ये CH2OH लगा दो सर, ये OHH, ये HOH, और यहां पे आपके पास था CH2OH, और ये था कंडीशन इस तरह से CH2OH और H। बहुत सिंपल स्ट्रक्चर बन गया। बीटा डी में केवल यहां पे चेंज करना और कहीं नहीं, ये OH और ये CH2OH, ये हो गया OHH, ये हो गया OHH, ये हो गया H और ये CH2OH, ये आपके पास बीटा डी फ्रक्टोज बनके हो गया तैयार।
मेरी बात क्लियर है? एकदम क्लियर? अरे यार बोलना यार, ऐसा ना करो यार। अब अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज बना। मेरे भाई यहाँ पे 4 कार्बन और 1 ऑक्सीजन है यार। आपको पता है कि अगर 4 कार्बन और 1 ऑक्सीजन का इस तरह का रिंग होता है तो इसे हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड के अंदर ऑर्गेनिक में फ्यूरेन के नाम से जानते हैं। किस नाम से? फ्यूरेन के नाम से। इसलिए यहां भी बिल्कुल ऐसा ही स्ट्रक्चर लगभग है। तो ये जो अल्फा डी फ्रक्टोज बन रहा था इसका पूरा नाम अपन लिखते हैं अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरानोज, क्योंकि लास्ट में ओज लगाते हैं जब हम लोग कार्बोहाइड्रेट्स का नेमिंग करते हैं, तो लिखेंगे अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरानोज लिखेंगे यहां पे। और इधर जब लिखोगे दूसरे तरफ तब आप लिखोगे बीटा डी और फ्रक्टोफ्यूरानोज, फ्रक्टो और ये लिखेंगे फ्यूरानोज लिखेंगे। तो बहुत सिंपल आपके पास ये बात समझ में आ जानी चाहिए। अल्फा डी और बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरानोज, ये आपके पास स्ट्रक्चर दिखेगा। क्लियर है बात? एकदम एकदम क्लियर हो जाना चाहिए बेटा। अब एक बात समझो, एक बात समझो, कभी कभी आपको कुछ चीजें जानना बहुत जरूरी होता है, बहुत जरूरी होता है। ये अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरानोज और ये beta D fructofuranose, both are anomers to each other, both are anomers to each other. मैंने आपको बता दिया, तो हो सकता है आपको पूछेगा कि इन दोनों में कैसा रिलेशन है, तो आपके पास एक कॉमन रिलेशन पता होना चाहिए, राइट। अब हम लोग इतनी बातों को समेट चुके हैं, चलते हैं अपन डाइसैकेराइड की तरफ, डाइसैकेराइड की चर्चा कर लेते हैं। तो आगे बढ़ते हैं क्योंकि अभी काम पूरा नहीं हुआ है, अभी मिलन आधा अधूरा है, अभी बहुत सारे काम बाकी है मेरे दोस्त। इसलिए अब इसके बाद जो मैं बात बताने जा रहा हूं वो होगा आपके पास ओलिगोसैकेराइड्स। और ओलिगोसैकेराइड्स के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं किसे? डायसैकेराइड्स को। डायसैकेराइड्स को पढ़ेंगे। जरा ध्यान दो मेरे भाई, ध्यान दो। डायसैकेराइड्स, सैकेराइड्स का मतलब शुगर, डाई का मतलब दो, मतलब अगर इसे अपन या तो पानी में डाल दें या एंजाइम में के प्रेजेंस में करा दें इसको ट्रीट, तो इस कंडीशन में ये 2 यूनिट ऑफ मोनोसैकेराइड्स देंगे। कितने यूनिट? 2 यूनिट ऑफ मोनोसैकेराइड्स देंगे। अब भाई सुन लो ध्यान से यार, सुन लो ध्यान से, क्या बोल रहा हूं कि अगर किसी कंपाउंड को पानी में डाल दें या एंजाइम के अंदर डालें और वो 2 यूनिट ऑफ मोनोसैकेराइड्स लिबरेट करे, तो निश्चित तौर पे जिस कंपाउंड को हमने डाला था वो कंपाउंड डाइसैकेराइड्स है। क्योंकि जब 2 यूनिट मोनोसैकेराइड्स के आपस में कंबाइन हो रहे होंगे तो जो कंपाउंड बन रहा होगा वो डाइसैकेराइड्स होगा। समझ रहे हो?
अपन बोलते थे कि डाइसैकेराइड्स कब बनेगा, जब दो मोनोसैकेराइड यूनिट आपस में ज्वाइंट करेंगे। अब अभी ये मत पूछना कि सर ज्वाइंट करेंगे तो कैसे, फेविकॉल का जोड़ थोड़े है। हाँ समझ रहे हो ना, फेविकॉल का जोड़ नहीं है भाई, फेविकॉल से नहीं चिपकाने का, कैसे चिपकाने का अभी बताऊंगा आपको, मजा आएगा। किस तरह का बंधन बनेगा उनके बीच में, कैसा प्यार होगा उनके बीच में, ये सारी बातें अभी थोड़ी देर में कर लेंगे, ठीक है ना। हाँ देखना ध्यान से, देखना ध्यान से, बड़ा सिंपल तरीका है यार। डाइसैकेराइड्स में दो यूनिट ऑफ मोनोसैकेराइड्स। अब इसमें आपको सबसे पहला जो डाइसैकेराइड्स मैं बताने जा रहा हूं वो आपको लिख रहा हूं सुक्रोज, क्योंकि ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट डाइसैकेराइड्स है। सुक्रोज की बात कर रहे हैं भाई, सुक्रोज का फॉर्मूला सबको पता होगा यार, C12H22 और O11। बहुत सिंपल बात बता रहा हूं, C12H22O11, समझ रहे हो मेरी बात, C12H22O11। एकदम आराम से सुनना बेटे। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास है सुक्रोज। क्या है ये? सुक्रोज। अब मैं आपको बता दूं, अब यहां से बता देता हूं एक काम, जरा इसको समझ लो कि सर इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे। सर क्या करेंगे? हाइड्रोलाइसिस। अरे भैया हाइड्रोलाइसिस मतलब उठा के फेंक दे, कहां पे? पानी में फेंकोगे। जब आप सुक्रोज को उठा के पानी में फेंकोगे तब बेसिकली ये बनाता है डी ग्लूकोज। क्या बनाएगा? D glucose. अरे भाई डी बनाए चाहे एल बनाए, ग्लूकोज का फार्मूला तो C6H12O6 है, और साथ ही साथ ये बनाता है डी फ्रक्टोज, मतलब फ्रक्टोज का भी फार्मूला यही होगा। ये लिख रहा हूं कंडीशन डी और फ्रक्टोज लिख रहा हूं बेटा, ये डी फ्रक्टोज। तो देखो इधर ये भी मोनोसैकेराइड्स है और ये भी मोनोसैकेराइड्स है मेरे भाई। अगर दोनों मोनोसैकेराइड्स यूनिट को आपस में कंबाइन कर देंगे तो कंबाइन करने से जो बनेगा रिजल्टेंट कंपाउंड वो कहलाएगा डाइसैकेराइड्स। मतलब जब दो मोनोसैकेराइड्स यूनिट के बीच में प्यार हो जाएगा, जब ये आपस में क्लोज हो जाएंगे, तब जो उसका प्रोडक्ट निकलेगा वो प्यार के बाद का प्रोडक्ट है क्या? सुक्रोज, जो कि चीनी बन के निकल जाएगा, मीठा मीठा फल देगा। समझ रहे हो ना, प्यार के बाद के फल मीठे होते हैं, आपको पता है, ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। अब समझो इधर ध्यान दो भाई, जरा ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है ना। ये बोल रहा हूं कि अल्फा डी ग्लूकोज, ये क्या है? डी ग्लूकोज, और दूसरा क्या लिख रहा हूं? डी फ्रक्टोज है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो डी ग्लूकोज बन रहा है वो बेसिकली अल्फा वाला है। कौन सा है? अल्फा। और ये जो डी फ्रक्टोज बन रहा है ये बेसिकली बीटा वाला है। कौन सा है? बीटा वाला। बेटे जरूर ध्यान रखना, इसका मतलब मैं इसलिए बोल रहा हूं, कभी कभी neet में क्लोज ऑप्शन आपको दे देगा। क्या देगा? Close option. Close option मतलब ये नहीं कि आपके पास आ जाएगा, हाँ क्लोज ऑप्शन है, ऐसा नहीं है भाई। क्लोज ऑप्शन होगा, आपको लिखेगा कि on hydrolysis of sucrose the monosaccharide unit obtained, समझ रहे हो? और जिसमें लिख देगा alpha D glucose plus alpha D fructose, beta D glucose plus beta D fructose, alpha D glucose plus beta D fructose. बोलोगे सर रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, आंसर आ गया।
इसलिए आपको इन छोटी छोटी टेक्निकल बातों को भी जरूर ध्यान रखना बेटा, चाहे वो बात छोटी हो चाहे बड़ी। बात छोटी और बड़ी नहीं होती। क्वेश्चन गलत हो गया तो सब कुछ बड़ा था, और क्वेश्चन सही हो गया तो हर चीज छोटा था। समझ रहे हो मेरी बात? अब सुनो सुनो इधर ध्यान से, ये सुक्रोज है, हाइड्रोलाइसिस किया, अल्फा डी ग्लूकोज बना और बीटा डी फ्रक्टोज बना। सर स्ट्रक्चर कैसे बनेगा सर? स्ट्रक्चर अभी मैं बनाऊंगा सर, जरा देखो ध्यान से कैसे बनेगा स्ट्रक्चर। अल्फा डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर पता है, बीटा डी फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर पता है, दोनों में करा दो प्यार, बना दो सुक्रोज। चलो स्टार्ट करते हैं इनके बीच का वो लविंग बडिंग वाली कंडीशन, समझ रहे हो ना? थोड़ा थोड़ा प्यार शुरू कराते हैं। हाँ, अल्फा डी ग्लूकोज, यार सुन लो भाई, सुन लो यार, अल्फा डी ग्लूकोज आप सबसे पहला काम खोपड़िया बनाओगे भाई, ये खोपड़िया बना रहे हैं, ग्लूकोज है, यहां पे लगा देना है इसको काट के खोपड़िया को ऑक्सीजन लगा दे। यहां पे याद होगा HOH, alpha होगा तो यहां पे नीचे आएगा ये HOH, और ये हो जाएगा कंडीशन OHH, और ये हो जाएगा आपका कंडीशन H, और ये आपके पास बन जाएगा क्या, ये थोड़ा सा बड़ा कर दे, ये बन गया CH2OH। This is the structure of alpha D glucose. Now beta D fructose, अरे भैया बीटा डी फ्रक्टोज, अब फ्रक्टोज में तो ये है फ्रक्टोज का खोपड़िया। अब आ जाओ भाई, खोपड़िया के बाद का कंडीशन बीटा डी है। अरे भैया बीटा डी होगा तो 2 नंबर कार्बन पे OH को कहां ले जाना है, ऊपर चढ़ा देना घोड़ी पे। ये 2 नंबर पे घोड़ी पे चढ़ा दिया प्यार, तभी तो शुरू होगा भाई, जब तक घोड़ी पे चढ़ेगा नहीं कैसे होगा। हाँ इधर देखो, अब इधर आएगा, इधर OHH, यहां पे आ गया कंडीशन H और ये OH, और यहां पे आपका कंडीशन आ गया H, और यहां पे आ गया CH2OH आ गया। अब रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, बड़ा सिंपल सर, सर ये क्या हो रहा है सर, ये क्या हो रहा है सर, सर हो रहा है सर, जरा देखो ध्यान से क्या हो रहा है, समझना ध्यान से। यह है अल्फा डी ग्लूकोज और यह है बीटा डी फ्रक्टोज। क्या बना ये? Beta D fructose. अब आपको जो मैं समझाने जा रहा हूं ये समझो, ये समझो, अपन करेंगे क्या, करेंगे क्या, इसको थोड़ा सा मैं रोटेट कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, रोटेट कर रहा हूं। अब आप ये मत पूछना कि सर ये क्या हो रहा है सर, मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा क्या हो रहा है। मैंने इसको क्या किया, इसको यूं पकड़ के रोटेट कर दिया 180 से। अरे भैया 180 से अगर रोटेट करोगे ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि 180 से रोटेट करने के बाद कॉन्फ़िगरेशन वही रहता है सेम, इसलिए आप मॉलिक्यूल को 180 से रोटेट कर सकते हो। हम लोग उसे chemistry की भाषा में स्टेयरिंग रोटेशन बोलते हैं, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पे 180 से अगर रोटेट करोगे कॉन्फ़िगरेशन इसका चेंज नहीं होता, इसलिए आप इसको रोटेट कर सकते हो। मतलब इस कंपाउंड को थोड़ा अगर मॉडिफाइड करें तो इसको ऐसा लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं, जरा देखना ध्यान से कैसा लिखेंगे सर, ये HOH, ये लिख रहा हूं HOH, ये है OHH, ये आपके पास H और ये है CH2OH, ये आपके पास है। जरा समझो ध्यान से, समझो समझो ध्यान से, क्या ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा? बिल्कुल नहीं बनेगा यार। अभी तक आप लोग नहीं समझ पा रहे हो। 1 2 3 हुआ, यहां 4 होगा, यहां पे आपके पास आएगा H आएगा, हाँ यहां आएगा H और CH2OH। This is the correct structure, this is the correct structure. मैंने बताया था, अरे याद कर ले भाई, याद कर ले, प्रैक्टिस की जरूरत होगी। सुनना सुनना सुनना, मैं आपको धोखा दे रहा हूं, क्यों पता है? ताकि आपका माइंड क्लिक कर जाए कि हाँ सर ने क्या लिखा। अरे भाई आसान हो गया, आसान हो गया। इसको उठा और डोसे के स्टाइल में पलट दो। डोसा देखोगे ना, डोसा एक उठा के पलट दिया, जस्ट 180 डिग्री, बस ये डोसा उठा के पटक दिया, यूं यूं लगाया और यूं पटक दिया। भाई ये वाला इधर आ जाएगा यार, पटक दोगे तो। यहाँ पे था ना क्या, 1 2 3 4 5 और 6। देखना इधर, यहां देखो बेटा, स्केलेटन तैयार करो, खोपड़िया तैयार करो। पहले कर दिया खोपड़िया तैयार, अब हमने डोसा स्टाइल में पलट दिया। कौन सा स्टाइल में? डोसा। ए भैया ये कैसे लिखते हैं यार, ये तो मुझे ढा नहीं लिखना आता, बस तू लिख लेना यार, डोसा स्टाइल मेरी भाषा में, ठीक है ना। हाँ देखो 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 कैसे डोसा स्टाइल में इसको बोल रहा हूं। इसको अगर उठा के यूं पटक दिया तो भाई ये वाला 2 कार्बन इधर दिखाई देगा, ये वाला यहां दिखाई देगा, तो CH2OH हो जाएगा, ये हो जाएगा, और ये हो गया, मतलब ये 1 नंबर, ये 2 नंबर। अब 2 के बगल में 3 नंबर, ये OH इधर आ जाएगा भाई, ये H ये इधर चला जाएगा, और ये वाला इधर आ जाएगा H और CH2OH। क्या किया समझ में आ गया? थोड़ा इमेजिन करना यार, डोसा वाला दाएं दाएं से पटक दे। अब देखो भाई क्या होगा, देखो देखो क्या होगा। इसका 1 नंबर, अल्फा डी ग्लूकोज का 1 नंबर और बीटा डी फ्रक्टोज का 2 नंबर का जो OH है, ये दोनों आपस में पानी निकालेंगे। क्या निकालेंगे? पानी। ये पानी का बहुत बड़ा रोल है यार, बहुत बड़ा रोल है यार। इसने निकाला पानी, और जैसे पानी निकाला इन दोनों के बीच हुआ प्यार। क्या हुआ? प्यार, पानी वाला प्यार, समझ रहे हो ना। और जैसे प्यार हुआ एक बंधन बन गया, बॉन्ड बन गया, और इनके बीच में कौन सा? ऑक्सीजन का बॉन्ड बना। मतलब इस तरह का केस आपके पास आएगा। पहले थोड़ा खोपड़िया की चर्चा करो। ये आया खोपड़िया, और यहाँ पे H है, और इसके बीच में ये ऑक्सीजन का ब्रिज बना, और यहाँ पे फिर से आगे बढ़ो, थोड़ा सा आगे बढ़ो, फिर से इस तरह का केस आपके पास देखने को मिलेगा। यहाँ से ये खोपड़िया तैयार हो गया भाई, ये तैयार हो गया। जरा समझना ध्यान से जो मैं आपको बता रहा हूं, ये आपके पास तैयार हो गया। अब रुक जाओ, यहां पे 1 नंबर, यहां पे 1 नंबर और यहां पे 2 नंबर के बीच में, यहां पे 1 नंबर और यहां पे 2 नंबर के बीच में ऑक्सीजन का ब्रिज बनता दिख रहा है। सुनना बेटा क्या बोल रहा हूं, क्या बोल रहा हूं, सुनो जरा।
जब दो या दो से ज्यादा, क्या बोल रहा हूं वर्ड सुनना, जब दो या दो से ज्यादा शुगर मोनोसैकेराइड यूनिट आपस में कंबाइन करेंगे और कंबाइन करने के बाद जब वाटर निकलेगा, पानी निकलेगा, तो उसके बीच में बॉन्ड बनेगा। किसका ब्रिज बनेगा? ऑक्सीजन का ब्रिज बनेगा। तो अगर दो मोनोसैकेराइड यूनिट या दो से ज्यादा बोल सकते हो पॉलीसैकेराइड में, <coughs> मिनिमम कितना, दो। अगर दो मोनोसैकेराइड यूनिट आपस में कंबाइन करेंगे और कंबाइन करने पे वाटर लिबरेट होगा और उसके बीच में किसका ब्रिज बनेगा, ऑक्सीजन का ब्रिज बनेगा, तो ये जो लिंकेज है ये आयनिक बॉन्ड नहीं कहलाएगा, ये कोवेलेंट बॉन्ड भी नहीं कहलाएगा नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच में, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी नहीं कहलाएगा, मेटल है ही नहीं तो मेटालिक भी नहीं कहलाएगा। एक नया टाइप का बॉन्ड होगा जिसका नाम देंगे ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। क्या बोलोगे? Glycosidic linkage। पूछता है what is glycosidic linkage, तो glycosidic linkage is formed by liberation of water molecule when two monosaccharides are joined together. जब दो मोनोसैकेराइड्स आपस में ज्वाइंट करेंगे और वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा तो उनके बीच में जो ऑक्सीजन का ब्रिज बनेगा वो कहलाएगा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। अब यहां सुनो, एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा आ सकता है, क्या आ सकता है ये समझो भाई। ग्लूकोज का नंबर कार्बन 1 है ये, और यहां पे 2 नंबर है, इसका मतलब 1 और 2 के बीच में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बनेगा, इसलिए ऐसे ग्लाइकोसिडिक लिंकेज को बोला जाता है 1,2 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बोला जाता है। बहुत आराम से और प्यार से सुन लो यार, ऐसे ग्लाइकोसिडिक को क्या बोलोगे? 1,2 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज के नाम से इसको जानते हैं, जो कि बहुत आसान तरीका है। अब आ जाओ भाई, आ जाओ इधर, ये ठीक है सर, 1,2 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है। पूछेगा कि सुक्रोज में किस तरह का ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बन रहा है? 1,2 ग्लाइकोसिडिक, 1,4 ग्लाइकोसिडिक, 1,6 ग्लाइकोसिडिक और नन ऑफ these. तो आपका आंसर होगा 1,2 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। बात क्लियर? क्लियर है बात? अब देखो यार, देखो यहां पे जो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बना वो किस तरह का? 1,2 ग्लाइकोसिडिक। मैं यहां पे कुछ बड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। पहली बात तो ये समझ में आ गया ग्लाइकोसिडिक लिंकेज कैसे बना, सुक्रोज का स्ट्रक्चर ये समझ में आ गया, सारा कुछ क्लियर हो गया। देखो बेटा, एक क्वेश्चन आपके पास क्या पूछ सकता है, पूछेगा क्वेश्चन आपके पास कि सुक्रोज कंटेन्स, सुक्रोज के पास क्या होगा? पायरानोज रिंग होगा, पायरानोज रिंग होगा, समझिएगा ध्यान से। या बोलेगा दूसरा फ्यूरानोज होगा, ये लिखेगा कंडीशन फ्यूरानोज होगा, या लिखेगा कंडीशन बोथ होगा, या लिखेगा नन ऑफ these होगा। तो आपका आंसर आना चाहिए बोथ, क्योंकि यहां पे ग्लूकोज है और फ्रक्टोज है। ग्लूकोज पायरानोज स्ट्रक्चर रखते थे, याद करो, और फ्रक्टोज फ्यूरानोज स्ट्रक्चर रखते थे। इसका मतलब सुक्रोज के अंदर बोथ फ्रक्टोज मतलब pyranose and furanose structure present होगा। समझ रहे हो मेरी बात? ये दोनों यूनिट प्रेजेंट है, ग्लूकोज भी और फ्रक्टोज भी, तो इसका मतलब यहाँ पे दोनों आंसर होगा, इसलिए करेक्ट आंसर आपका होगा बोथ। तो एक बात समझो यार, एक बात समझो, अभी आपने बोला कि सर सुक्रोज है, सर सुक्रोज है सर, और सुक्रोज का जो है वो एसिडिक हाइड्रोलाइसिस कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? एसिडिक हाइड्रोलाइसिस। ध्यान रखिएगा, अगर इसको बेसिक मीडियम में डालेंगे तो बेसिक हाइड्रोलाइसिस नहीं शो करता, लेकिन अगर इसको आप एसिडिक हाइड्रोलाइसिस कराते हो, HNO3 वगैरह में डाल देते हो, डाइल्यूट HNO3 वगैरह में, तो उस कंडीशन में ये ब्रेक हो जाता है अल्फा डी ग्लूकोज और प्लस, ये लिख रहा हूं अल्फा डी ग्लूकोज और प्लस बीटा डी फ्रक्टोज में, बीटा डी फ्रक्टोज में टूटता है। मेरे भाई एक बात ध्यान देना यार, alpha D glucose plus beta D fructose में टूटा। अगर आप देखोगे तो दोनों के पास कायरल कार्बन है, और अगर दोनों के पास कायरल कार्बन है तो 100% दोनों ऑप्टिकली एक्टिव होगा। समझ रहे हो मेरी बात? दोनों के दोनों ऑप्टिकली क्या होंगे? एक्टिव होंगे। अगर आप इसका ऑप्टिकल रोटेशन देखोगे, अल्फा डी ग्लूकोज का अगर आप ऑप्टिकल रोटेशन देखते हो तो इसका जो ऑप्टिकल रोटेशन होता है ये आपका वैल्यू 52.4 होता है, लेकिन ये प्लस वैल्यू है, प्लस का मतलब ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। अगर वहीं आप बीटा डी फ्रक्टोज का देखोगे तो बीटा डी फ्रक्टोज का वैल्यू होता है -92.4 डिग्री होता है बेटा। इसका मतलब ये हुआ कि ये माइनस है, माइनस का मतलब हुआ कि ये लीवो रोटेटरी है। तो बेसिकली अगर आप अल्फा डी ग्लूकोज का रोटेटरी एंगल देखेंगे, ऑप्टिकली एक्टिव है, कायरल कार्बन प्रेजेंट है, तो निश्चित तौर पे वो रोटेट करेगा या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो बोल रहा हूं कि अल्फा डी ग्लूकोज का रोटेटरी एंगल जब पोलैरीमीटर से मेजर किया गया तो देखा गया उसमें कि भैया इसका रोटेटरी एंगल जो है, ऑप्टिकल रोटेशन जो है वो 52.4 डिग्री आ रहा है और इसका रोटेशन जो है वो -92.4 आ रहा है। मेरे भाई अगर दोनों का एवरेज निकाल दो, अगर इन दोनों का एवरेज निकाल दो तो एवरेज ऑप्टिकल रोटेशन जो आएगा, एवरेज ऑप्टिकल रोटेशन जो आपके पास आएगा, ये वैल्यू निकल के आपके पास आएगा लगभग लगभग 40 डिग्री आएगा, ये माइनस में आएगा। देख लो आप, देख लो ध्यान से, -40 डिग्री बनेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, जरा सुनो ध्यान से, माइनस आ रहा है, माइनस आ रहा है। अब सुनो, एक मिनट सुन लो, एक मिनट, अभी इसको भूल जा यार, इसको भूल जा, अभी सिर्फ नजरें यहां आनी चाहिए। हाँ, ऐसा नहीं नजरें कहीं और निशाना कहीं और, ऐसा ना हो, नजरें यहां पे लाओ। अगर आप इसको देखोगे सुक्रोज को, तो सुक्रोज के पास भी अपना देख रहे थे स्ट्रक्चर में कायरल कार्बन है, और कायरल कार्बन है तो ये भी ऑप्टिकली एक्टिव है, इसका मतलब यहां भी ऑप्टिकल रोटेशन होगा। और अगर इसका ऑप्टिकल रोटेशन देखोगे अगर इसका रोटेटरी एंगल देखोगे तो ये रोटेटरी एंगल आता है 66.6 डिग्री आता है। अब तुम ही लोग बता दो भैया, इसका ऑप्टिकल रोटेशन पॉजिटिव दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? जल्दी बता दो फटाफट, पॉजिटिव दिख रहा है। और अगर ऑप्टिकल रोटेशन पॉजिटिव है इसका मतलब ये क्लॉकवाइज चल रहा है, मतलब ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। क्या है? डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। जरा मेरी बात को समझिएगा ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे आ रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे आ रहा हूं, इसलिए आपको ध्यान से सुनना है, नहीं तो बहुत टेंशन हो जाएगी यार। इसलिए अटेंशन दो, अटेंशन। अगर आपको रहना बिना टेंशन का तो भैया दे दो अटेंशन। अब सुन ले ध्यान से यार, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, लेकिन जब इसी सुक्रोज को आपने डाला कहां? एसिडिक मीडियम में। अगर आपने इसी सुक्रोज को उठा के एसिडिक मीडियम में डाला तो भैया नेट रोटेशन जो एवरेज निकला इन दोनों का, क्योंकि एसिडिक मीडियम में डालने पे टूट गया, टूट गया, और टूटने के बाद इन दोनों का रोटेशन का एवरेज निकालोगे तो बेसिकली ये -40 आ रहा है। इसका मतलब है कि जब हमने एसिडिक मीडियम में डाला तो यही जो आपके पास सुक्रोज था उसका नेट रोटेशन माइनस आ रहा है, मतलब ये हो गया क्या? लीवो रोटेटरी हो गया। क्या हो गया? लीवो रोटेटरी हो गया। समझना ध्यान से बेटा, क्योंकि यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। ये हो गया लीवो रोटेटरी, लिख रहा हूं रोटेटरी हो गया ये। तो बेसिकली क्या था पहले, ये इसका नेचर कैसा होता है? सुक्रोज का एक्चुअल नेचर क्या था? डेक्स्ट्रो था, लेकिन अगर एसिडिक मीडियम में डाला तो अब इसका नेचर कैसा हो गया? लीवो हो गया। अरे भैया जस्ट उल्टा हो गया, और अगर उल्टा हुआ तो chemistry की भाषा में इसको इन्वर्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Invert. That's why sucrose is also known as invert sugar. क्या बोला वर्ड सुनना? Sucrose is also known as invert sugar. अरे मारो लाइक, मारो लाइक फटाफट फटाफट वीडियो को, अगर आपको समझ में आ गया कॉन्सेप्ट तो मारो फटाफट फटाफट लाइक मारो एकदम। देखो इधर ध्यान से देखो। ए भैया गला दर्द हो गया यार, गला दर्द हो गया बोलते बोलते, तुम कुछ तो करो यार, कुछ तो करो। देखो क्या बोला मैंने कि सर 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 इसका ऑप्टिकल रोटेशन सर 66.6 है सर, डेक्स्ट्रो है सर, डेक्स्ट्रो है सर, डेक्स्ट्रो प्लस 60। अब इसको उठाया, ये डाल दिया एसिड में, हो गया चमत्कार। क्या चमत्कार हुआ? क्या चमत्कार हुआ भाई कि सर ये टूटा इसमें, इन दोनों का ऑप्टिकल रोटेशन हमने देखा और फिर एवरेज निकाला तो देखा सर माइनस आ रहा है सर, इसका मतलब सर नेट रोटेशन जो है वो नेगेटिव आ रहा है, मतलब सर ये पूरा नेट क्या हो चुका है, अब उल्टा हो चुका है। मतलब ये जो कंपाउंड दिख रहा था पहले डेक्स्ट्रो अकेले में, हाइड्रोलाइसिस करने के बाद या एसिडिक मीडियम में डालने के बाद ये लीवो रोटेटरी हो गया, तो डेक्स्ट्रो से लीवो में गया जब एसिडिक में डाला, मतलब इन्वर्जन हो गया, मतलब आपका जो है वो कॉन्फ़िगरेशन उल्टा हो गया, उल्टा मतलब इन्वर्ट हुआ। और इसीलिए इसीलिए सुक्रोज का नाम है क्या? Invert sugar. पूछता है क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछता है, बोर्ड में भी पूछता है कि why sucrose is known as invert sugar, why sucrose is known as invert sugar. Sucrose को इन्वर्ट शुगर क्यों बोलते हैं? बहुत सिंपल आंसर है, सिंपल आंसर है, आप भी दे सकते हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं। बात क्लियर एकदम मजे से, वेरी गुड। तो आपने फर्स्ट डाइसैकेराइड्स देखा सुक्रोज। अब अपन लेके आ रहे हैं एक अनदर डाइसैकेराइड्स माल्टोज। नाम से भी बड़ा अच्छा लग रहा है सुनने में, माल्टोज। जरा देखो ध्यान से, अगर आप माल्टोज देखोगे तो माल्टोज को अगर पानी में डाल दें, मतलब हाइड्रोलिसिस करा दें, तो ये बनता है alpha D glucose, alpha D glucose और प्लस अल्फा डी ग्लूकोज। मतलब जब भी आप माल्टोज का हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपके पास 2 unit of alpha D glucose का फॉर्मेशन होगा। पहला बात दिमाग में ये चीज आ जानी चाहिए, ठीक है ना। इसका मतलब अभी देखो आप, सुक्रोज में क्या था? Alpha D glucose plus beta D fructose, मतलब दोनों यूनिट अलग अलग थे, जबकि यहाँ पे केवल और केवल ग्लूकोज है, मतलब ये भी पायरानोज और ये भी pyranose. So maltose contains pyranose, furanose, both, none. तो आंसर होगा आपका क्या? पायरानोज। एकदम clear, 5 member plus 5 carbon plus 1 oxygen, ठीक है ना। अब सुन लो इधर ध्यान से, ध्यान से सुनना। यह है आपके पास माल्टोज। कैसे स्ट्रक्चर बनाओगे यार, कैसे बनाओगे? सबसे पहले अल्फा डी ग्लूकोज ले लेते हैं। अल्फा डी ग्लूकोज, तो भैया खोपड़िया कर दे तैयार। ये हुआ HOH, HOH, ये हुआ OHH, ये हुआ OHH, और ये हुआ कंडीशन आपके पास H और CH2OH। अब अगर बीटा डी ग्लूकोज की अपन बात करें तो हमारे पास इस तरह का कंडीशन आ जाएगा। यह है HOH, ये है HOH, ये है CH2OH है, ये आपके पास दिख रहा है OHH और ये है HCH2OH। लेकिन बीटा होने के लिए ये क्या बोला मैंने, alpha D glucose plus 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 alpha D glucose दोनों में है। अरे भाई अल्फा डी ग्लूकोज दोनों में है, कोई बात नहीं, दोनों में रहने दो। यहाँ ये 1 नंबर है, 1 2 3 4 5, यहाँ देखो 1 2 3 4, बेटा ये 4 नंबर कार्बन है और ये 1 नंबर है। 1 और 4 के बीच में निकलेगा वाटर, क्या निकलेगा? वाटर। और आपके पास जो यहाँ पे कंडीशन दिखेगा वो इस तरह का केस आपके पास आएगा। खोपड़िया लिखो, बाकी की चीजें आपको भरना आता है। ये आपके पास ऑक्सीजन का ब्रिज जुड़ गया, ये ऑक्सीजन का ब्रिज आपके पास यहाँ पे जुड़ता हुआ दिखाई देगा इस तरह से। बाकी की चीजें भर लोगे। यहां भी निकला H2O, क्या निकला? H2O।
और बना ऑक्सीजन का ब्रिज, मतलब ये भी ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बना। तो जब भी मोनोसैकेराइड यूनिट्स आपस में ज्वाइंट करेंगे और वाटर मॉलिक्यूल लिबरेट करेंगे तो उनके बीच में जो ऑक्सीजन का ब्रिज बनेगा वो कहलाएगा आपका ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, ठीक है ना। तो ये आपको ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बना, लेकिन इसका 1 नंबर और इसका 4 नंबर कार्बन मिलकर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बना रहा है। अगर 1 और 4 बनाएगा तो ऐसे ग्लाइकोसिडिक लिंकेज को बोलेंगे 1,4 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। ये आपके पास बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। अब यहां आप लोग भर लेना, सब कुछ लिखा हुआ है, ये सब आप लोग भर लेना, सब कुछ लिखा हुआ है। उम्मीद करूं इतना क्लियर हो गया होगा। अब अगला जो एग्जाम्पल लिख रहा हूं वो आपके पास लिखने जा रहा हूं लैक्टोज। आप पढ़ते हो लैक्टोजेन, खाते होगे ना बच्चे में लैक्टोज। अरे भैया लैक्टोज भी डाइसैकेराइड है, डाइसैकेराइड मोनो नहीं है। और लैक्टोज को अगर आप पनिया में फेंकोगे भाई तो पनिया में फेंकने के बाद ये अलग निकलेगा, ये निकलेगा beta D galactose, beta D galactose और plus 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 beta D glucose निकलेगा, बीटा डी ग्लूकोज निकलेगा। रुक जाओ, ध्यान से सुनो क्या बोल रहा हूं, ध्यान से सुनो भाई। क्या बोला मैंने, सुनना कि जब लैक्टोज को पानी में फेंका तो बीटा डी गैलेक्टोज और बीटा डी ग्लूकोज बना, बीटा डी गैलेक्टोज और बीटा डी ग्लूकोज बना। सर गैलेक्टोज तो आपने चर्चा ही नहीं करी। हाँ बिल्कुल सही बात, मैंने गैलेक्टोज की चर्चा नहीं किया। क्या आपने ये फॉर्मूला सुना है क्या? सुना है क्या? बिल्कुल सुना है सर। तो स्केलेटन बना दो भाई, खोपड़िया तैयार करो। तैयार सर? सर कर दिया सर, सर कर दिया सर, सर कर दिया सर, सर कर दिया, कर दिया, कर दिया, ये कर दिया, ये OH, H और H बना दिया सर, ये हो गया। सुनना सुनना, ऐसा अपन लिखते थे क्या ग्लूकोज? क्या लिखते थे glucose? 1 number, 2 number, 3 number, 4 number, 5 number, 6 number, ये ग्लूकोज है मेरे भाई। OH को इधर कर दो, H को इधर कर दो। अगर 4 नंबर कार्बन पे OH लेफ्ट हैंड पे कर दिया जाए तो ये ग्लूकोज कन्वर्टेड इनटू गैलेक्टोज। भाई इतना ही तो अंतर है, समझ गए बात? केवल डिफरेंस कहां है कार्बन 4 पे। एक बात सुनो, अगर आप ग्लूकोज देखते हो तो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर आपने इस तरह से बनाया, OHH, ये OHH और यहाँ पे ये OHH, ये आपके पास OHH और ये आपके पास OH, H और H, ये बना आपके पास ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। भाई बड़ी सिंपल सी बात है यार, बहुत सिंपल सी बात है सर। ये गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर है और ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है सर, दोनों में अंतर केवल कार्बन नंबर 4 पे आ रहा है। यहाँ 4 नंबर पे OH किधर दिख रहा है? राइट हैंड, तो यहाँ पे OH दिख रहा है लेफ्ट हैंड। मैं आपको बता दूं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको समझाना चाहता हूं, सुनो ध्यान से क्या बोल रहा हूं। दोनों के मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, but their configuration are differ at any carbon, their configuration are differ at any carbon except carbonyl carbon. Carbonyl carbon कौन है? पहला वाला। अगर कार्बोनिल कार्बन को छोड़ के, जो एल्डिहाइड कीटोन वाला कार्बन है, कार्बोनिल कार्बन को छोड़ के अगर किसी और दूसरे कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन दिख रहा है बेटा, क्या डिफरेंट अपोजिट कॉन्फ़िगरेशन दिख रहा है बेटा, तो ऐसे कंपाउंड को, ऐसे को एक दूसरे का एनोमर नहीं बोलते, इसको एपिमर बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, एपिमर। एनोमर केवल साइक्लिक स्ट्रक्चर में हम लोग देख रहे थे, याद होगा, समझ रहे हो ना, alpha D glucose beta D glucose anomer हो गया, ठीक है। अब यहां क्या बोल रहा है, एपिमर में क्या है sir? Different compound having same molecular formula but their configuration are differ at any carbon except carbonyl carbon. Carbonyl carbon के अलावा किसी भी कार्बन पे अगर कॉन्फ़िगरेशन डिफर करता है तो ये कंपाउंड आपस में कहलाएंगे क्या? एनोमर कहलाएंगे। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि शायद आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। क्लियर है बात? तो अभी आप पढ़ रहे थे एपिमर, एपिमर के बाद आपने देखा क्या? एनोमर, ये सारी बातें आप देख रहे थे। अब आ जाओ इधर, इधर आ जाओ, स्ट्रक्चर की बात करते हैं। ये तो एपिमर हुआ सर, बीटा डी गैलेक्टोज कैसे बनेगा सर? अरे बिल्कुल वैसा ही स्केलेटन तैयार कर दो, बिल्कुल वैसा ही जैसा ग्लूकोज का कर रहे थे, कोई चेंज नहीं आएगा, कोई चेंज नहीं आएगा, बिल्कुल वैसा ही स्ट्रक्चर आपने तैयार कर देना है। यहाँ पे बीटा डी ग्लूकोज है, OH H कर दो, HOH कर दो, अब तो स्ट्रक्चर रट गया होगा यार। OH जितना ट्रिक बता रहा हूँ उसी ट्रिक से आपको स्ट्रक्चर याद रखना है, अदरवाइज आपको दिक्कत आ जाएगी। और बीटा डी गैलेक्टोज है, गैलेक्टोज में भी ऊपर जाएगा, बीटा है तो HOH है, यहाँ पे थर्ड नंबर पे OHH है, थर्ड नंबर पे ये ऊपर जाएगा, देखो फोर्थ पे भी ऊपर, क्यों? यहाँ भी ऊपर, यहाँ भी ऊपर, क्योंकि दोनों लेफ्ट में चल रहा है। यहाँ H और CH2OH है, बन गया स्ट्रक्चर बन गया। अब भाई सुनो, इसका 1 नंबर, इसका 4 नंबर, 1 2 3 4, इसके बीच में निकलेगा क्या? पानी। और जैसे निकला पानी, ये ऑक्सीजन बीच में जुड़ गया इन दोनों के, मतलब इस तरह का केस आपके पास बनेगा, इस तरह का केस आपके पास बनता हुआ दिखाई देगा, ये आपके पास केस बनेगा। और यहाँ पे जो है वो ऑक्सीजन का ब्रिज लगेगा, ये ऑक्सीजन का ब्रिज आपके पास लगेगा और इस तरह का स्केलेटन आपका खोपड़िया वाला बन के तैयार हो जाएगा। बाकी के बात तो आपको समझ में आती होगी, जरा ध्यान दो, बाकी चीजें आप लोग फिलअप कर लोगे, मुझे पता है, अब आपको समझ में आ चुका है, बाकी के चीजें आप लोग ऊपर से फिलअप कर लोगे, ये आ चुका है। क्या हुआ, इसका 1 नंबर और इसका 4 नंबर, इसका 1 नंबर और इसका 4 नंबर मिलके क्या बना रहा है, क्या बना रहा है? 1 और 4 मिलके ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। इसलिए यहां भी 1,4 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बनता हुआ दिखेगा, 1,4 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। तो आपने एक चीज गौर किया होगा कि 1,2 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज जो था, क्या बोल रहा हूं व्हाट? 1,2 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज जो था वो केवल और केवल कहां बनता वो दिख रहा था भाई? सुक्रोज में। सुक्रोज याद कर यार, पहला वाला यार, इन्वर्ट शुगर वाली बात। लेकिन ये कौन सा शुगर है? लैक्टोज है या क्या दिख रहा है ना? और इसके पहले क्या पढ़ाया? माल्टोज। इन सब में 1,4 ग्लाइकोसिडिक बन रहा है। एक बात समझ यार, एक बात समझ, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं सर। इसका 1 नंबर और इसका 4 नंबर ले रहा है सर पार्टिसिपेट। अरे 1 नंबर कौन सा नंबर था? फंक्शनल ग्रुप वाला नंबर था। लेकिन यहां भी फंक्शनल ग्रुप 1 पे है, ये भी ग्लूकोज है, बट इसने बॉन्ड में पार्टिसिपेट नहीं किया। तो एक का तो फंक्शनल ग्रुप किया बट एक फंक्शनल ग्रुप फ्री रह गया। तो भाई अगर किसी कंपाउंड में ये लैक्टोज बनाना, अगर किसी कंपाउंड में कोई भी फंक्शनल ग्रुप फ्री रह जाए एल्डिहाइडिक और कीटोनिक ग्रुप, मतलब वो बॉन्ड बनाने में पार्टिसिपेट नहीं करे, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड में पार्टिसिपेट ना करे, तो ऐसे शुगर को बोलते हैं रिड्यूसिंग शुगर। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं बेटा, बोल रहा हूं क्या, यहां 1 और 4 के बीच में बन रहा है, तो 1 तो था क्या कार्बोनिल कार्बन, बट 4 तो नहीं है कार्बोनिल कार्बन। कार्बोनिल कार्बन कहां पे एल्डिहाइड ग्रुप 1 पे, इसका 1 वाला फ्री रह गया, इसने नहीं बनाया ग्लाइकोसिडिक, 1 और 4 के बीच में बन रहा है। तो जब आप डाइसेकेराइड बनाते हो और अगर किसी भी मोनोसेकेराइड्स के अंदर कोई भी एक कार्बोनिल ग्रुप फ्री रह गया जिसने ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाने में पार्टिसिपेट नहीं किया, तो वैसे कंडीशन में इस शुगर को कहा जाता है रिड्यूसिंग शुगर। बात क्लियर हुआ? इसका मतलब सुनो, माल्टोज और लैक्टोज दोनों किसके एग्जांपल है? रिड्यूसिंग शुगर के। लेकिन भैया फ्रक्टोज याद करो, फ्रक्टोज को याद कर थोड़ा सा, अभी ये सॉरी अभी याद करो सुक्रोज को। सुक्रोज में क्या था? ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, और यहां 1,2 ग्लाइकोसिडिक। अरे भैया ग्लूकोज में एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप 1 नंबर पे था, यहां फ्रक्टोज में कीटोन फंक्शनल ग्रुप 2 नंबर पे था, तो दोनों के दोनों फंक्शनल ग्रुप बॉन्ड बना रहे हैं, 1,2 ग्लाइकोसिडिक बन रहा है। और अगर दोनों के दोनों फंक्शनल ग्रुप बॉन्ड बना रहे हैं तो कोई भी कार्बोनिल ग्रुप जो है वो फ्री नहीं रहा, और अगर फ्री नहीं रहा तो ऐसे कंडीशन को, ऐसे शुगर को नॉन रिड्यूसिंग शुगर के नाम से जाना जाएगा। बस खत्म बात। बता दो सुक्रोज किसका एग्जाम्पल है, रिड्यूसिंग या non reducing? Non reducing. Lactose किसका एग्जाम्पल है? रिड्यूसिंग। भाई सुन ले यार, कल झटका दूंगा जोर से फिर से। हाँ, माल्टोज किसका एग्जाम्पल है? रिड्यूसिंग। जल्दी बोलो। Sucrose 1,2 glycosidic, 1,2 glycosidic, 1,2 glycosidic. अरे भैया 1 1 मतलब एल्डिहाइड, 2 मतलब फ्रक्टोज वाला। अच्छा, अरे भाई दोनों के दोनों कार्बोनिल कार्बन बना रहे हैं क्या ग्लाइकोसिडिक लिंकेज? इसका मतलब समझ में आ गया कि कोई भी कार्बोनिल कार्बन फ्री नहीं है, कोई भी फ्री नहीं है, मतलब रिड्यूसिंग नहीं होगा, नॉन रिड्यूसिंग होगा। बस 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 हो गया यार, देखो कितना जल्दी याद हो गया। डन डन, बिल्कुल डन। आ जाओ आ जाओ। Lactose lactose maltose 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 lactose maltose, 1,4 glycosidic, 1,4 sir 1,4। आहा आहा, 1 तो होगा कार्बोनिल कार्बन एल्डिहाइड वाला, 4 में तो है ही नहीं कुछ, वहां तो एल्डिहाइड ग्रुप था ही नहीं, या कीटोन भी नहीं, वो तो 1 या 2 पे था। इसका मतलब एक तरफ से फ्री है, एक वाले ने बॉन्ड नहीं बनाया, इधर तो 1 वाला फंक्शनल ग्रुप बनाया, दूसरे का 1 बनाया ही नहीं या 2, इसका मतलब फ्री है। और अगर किसी एक का भी फंक्शनल ग्रुप फ्री हुआ तो भैया that sugar is known as reducing sugar. तो मेरे भाई आपको पता चल गया कि रिड्यूसिंग कौन है, नॉन रिड्यूसिंग कौन है। बात है सर, रिड्यूसिंग हुआ तो क्या हुआ, क्या हुआ? अगले लेक्चर में मिलेंगे बहुत जल्दी एक छोटे से ब्रेक के बाद। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग पूरा लेक्चर को एंजॉय किए होगे, और अभी तक लाइक नहीं किए होगे तो आप पढ़ तो रहे हो, लेकिन दुखद है, इतनी मेहनत करने के बाद अगर हमारे मेहनत को अप्रिशिएट नहीं करते हो कैसे सीखोगे? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye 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 bye.